हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe. My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। यार आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए, उनका मूड कैसा है और वो क्या कहना चाहते हैं। तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाए और इंटेंशन सही रखें। और यहाँ आपको पर्सन के बारे में सोचना है, इंटेंशन सही रखना है, बिल्कुल रिलैक्स रहना है। <clears throat> कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married and married सबके लिए है। तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाए और बिल्कुल रिलैक्स रहें, अपना ध्यान रखें, अपनी हेल्थ का, अपने करियर का, अपने स्टडी का, अपने सेल्फ लव पर भी फोकस करें, ठीक है। खुद को हील करने के लिए अर्थ मदर से कनेक्शन स्ट्रांग बनाएँ, ठीक है। प्रकृति से जरूर जुड़े, वहाँ से आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। <clears throat> ओ, इतने सारे कार्ड्स नहीं, चलिए देखती हूँ आज सुबह सुबह क्या मैसेज, क्या कहना चाहते हैं। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स की आज सुबह की एनर्जी एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें। जय माता रानी, जय भवानी, जय दुर्गा, जय काली माँ, जय शंभू, हर हर Mahadev. Past life, relationship, fear, social media, passionate new start, no nothingness, fighting, खालीपन बहुत है, देखिए कंप्लीशन चाहिए उन्हें। आई एम फाइन, ये आपके साथ बेहद खुशी महसूस करते हैं, बहुत आपके रिस्पेक्ट करते हैं और आपकी इम्पोर्टेंस उनकी ज़िंदगी में है, इसलिए वो खुश नहीं हैं आपके बगैर। सेलिब्रेशन, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। सेवन चक्रा मेडिटेशन, बहुत सारे व्यूवर्स यहाँ हो सकता है कि आपके अंदर कुछ हीलिंग हो रही है या फिर आप सेवन चक्रा मेडिटेशन कर रहे हो। यहाँ कॉम्प्रोमाइज, खालीपन बहुत है आपके पर्सन की एनर्जी में, ठीक है। गिव मी अ चांस, वो एक मौका ढूंढ रहे हैं और एक आपसे मौका मांगना चाहते हैं। Strength and inner work, blessings and charity, law of karma, sleepless night. आपके पार्टनर रात भर सो नहीं पा रहे हैं, ठीक है। बहुत तन्हा और बहुत आपके बगैर एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं। कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, वो हर कोशिश कर रहे हैं कि वो आपसे कम्युनिकेट करे, बात करें, ठीक है।
कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं इन्होंने अगर आपसे फाइट की है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं उन्हें ये फील हो रहा है कि आपके बगैर वो खुश नहीं है। उनका आ, आपका साथ उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कि, कि क्योंकि यहाँ पे इम्पोर्टेंस की एनर्जी आई है और ये चीज़ कह रहा है कि वो आपके बगैर खुश बिल्कुल नहीं है। देखिए दोबारा हो या तिबारा हो या चौबारा हो या ऑन ऑफ़ सिचुएशन हो आपके पार्टनर इस रिश्ते पे वर्क करना चाहते हैं, ठीक है? देखिए, हो सकता है आपको लगता है कि ये पर्सन बार बार ऑन ऑफ़ सिचुएशन करता है और क्लियरिटी नहीं देता। देखिए, बात यह है कि लाइफ में बॉटम तड़ेक से है। I am coming soon बहुत जल्द आ रहे हैं जस्ट प्लीज़ गाइड करें। देखिए, यहाँ पे हो सकता है कि आप लोग का रिश्ता जो है, हो सकता है पास्ट लाइफ कनेक्शन है, बट यहाँ पे ये दुनिया जो है ना, ये थ्री दुनिया है ना, ये प्यार को नहीं समझती, ठीक है? ये प्यार को नहीं समझती, सच्चे इंसान की परख नहीं करती। आजकल उनकी पूछ होती है जो उनके साथ गलत करते हैं, चीट करते हैं, धोखा करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं। तो यहाँ पे इस दुनिया में सच्चे लोग की सच्चे प्यार की कद्र नहीं होती। वहाँ पे खुद को बदलना पड़ता है और जीत हासिल करनी पड़ती है, ठीक है? तो अगर आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है तो देखिए उनके मन में भी किसी प्रकार का ये थॉट्स आ रहा है कि आपसे उनका कनेक्शन है। अगर इन्होंने फाइट किया है आपसे, अगर इन्होंने डिस्टेंस किया है आपसे, तो आज इनकी एनर्जी खुद इनको ट्रिगर कर रही है और ये खुद परेशान है, खुद ये तकलीफ़ में है, ठीक है? देखिए, आज उनके, उनको क्यों फील हो रहा है? क्योंकि आपने दिया है प्यार, आपने खुद को किया है समर्पण, आपने पूरी तरह प्यार का मतलब समझाया है। तो ये सेपरेशन हो, फाइटिंग हो या ऑब्स्टिकल हो या कोई और प्रॉब्लम्स क्यों ना हो, आखिर इनको नींद क्यों नहीं आ रही, क्यों इनके अंदर बेचैनी है, क्यों आपको इतना पाना चाहते हैं, क्यों इनके अंदर विल पावर इतना इतना इनके अंदर वीकनेस आ चुकी है, क्योंकि उनको पता है कि उनकी पावर आप ही हो, ठीक है, उनका कॉन्फिडेंस आप ही हो, लेकिन कुछ वर्ष उनको मौका नहीं दे रहे हो, उनके फीलिंग्स को आप नहीं समझ पा रहे हो, या फिर किसी तरह आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं बट आपसे उनसे बात नहीं हो रही है, वो आपसे कंटिन्यू कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन मन में किसी प्रकार का फियर भी है, डर लगता है कि आप फाइट कर लोगे या इग्नोर कर दोगे, या फिर हो सकता है कि उनको आपसे उम्मीदें हैं कि हो सकता है कि आप ही एक्शन लोगे। तो कुछ वेर सबकी अलग अलग एनर्जी और थॉट्स हो सकते हैं, इसलिए गिव मी अ चांस, ठीक है। देखिए ये पर्सन खुद को ट्रिगर कर रहे हैं और मुझे लगा कि बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे inner work and seven chakra meditation, तो बहुत सारे व्यूअर्स हो सकता है कि आप अपने चक्रास बैलेंस कर रहे हो, यानी अपनी हीलिंग कर रहे हो, ठीक है। देखिए आपके पर्सन आपके बगैर खुश नहीं है, वो आपको पाना चाहते हैं। धीरे धीरे आपकी कद्र हो रही है, वैल्यू बढ़ रही है, चाहे जो भी हो आपके पार्टनर, मेल हो फीमेल हो, यहाँ पे स्पाई बहुत करते हैं आपको, नोटिस बहुत करते हैं आपको, हो सकता है या आप सोशल मीडिया के थ्रू अगर मिले हो तो हो सकता है कि ये रिश्ता आप लोग की दोस्ती हुई हो, बट ये कनेक्शन शो कर रहा है कि आप दोनों का कनेक्शन पिछले जन्मों का है। हो सकता है कि आपकी कमिटमेंट मैरिज से बात हुई हो, ये भी हो सकता है आपने दोस्ती की लेकिन ये रिश्ता पास्ट लाइफ कनेक्शन निकला। तो हो सकता है खेल खेल में दोस्ती यारी के खेल खेल में लोग दोस्ती करते हैं, बात करते हैं, लेकिन ये प्यार कुछ और एहसास कर जाता है। तो देखिए यहाँ पे वही एनर्जी, अगर सोशल मीडिया के थ्रू आप लोग मिले हो तो कहीं ना कहीं इनका माइंड कर रहा है कि ये रिश्ता कुछ अलग है, यूनिक है और खास है, ये इन्हें एहसास हो रहा है, लेकिन इनको फियर भी हो रहा है कि आगे क्या होगा, कहीं मैं इसे खो ना दूं। अगर आप शांत हो जाते हो, खामोश हो जाते हो, या फिर ये डिसीजन नहीं ले पाते हैं, या कोई ऑब्स्टिकल आ जाते हैं जो इनके नींद उड़ा देते हैं, इनके नींद को चुरा देते हैं, तो इस पर्सन को भी डर हो रहा है। बस इनको लग रहा है कि आपसे एक बार मिल लें, आपके साथ टाइम स्पेंड करें, आपके साथ डेट पर जाएं, थोड़ा कुछ बातें करें, कुछ अपने दिल के इमोशन शेयर करें, लेकिन ये आपसे फाइटिंग से बहुत डरते हैं, ठीक है। अगर आपसे फाइटिंग हो जाती है, इनकी एनर्जी पूरा ट्रिगर हो जाती है, इन्हें घुटन होती है। भले ही आपको ईगो से ये डील करते हो, चुप और खामोश होते हो, तो समझ जाए कि ये बंदा आपसे कितना डरता है, ये बंदी आपसे कितना डरता है या डरती है कि आपका जो प्रभाव है इनके ऊपर पड़ता है, या फिर ये आपको ब्लॉक कर देते हैं, या डर के मारे इन्हें एंजाइटी होती है, ये आपको ईगो से डील करते हैं, बट ये चाहते हैं और आपसे डरते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात, ये आपको खोना नहीं चाहते हैं, खोने का डर है, क्योंकि आप में वो खुशी ढूंढ रहे हैं, वो प्यार ढूंढ रहे हैं, वो एक कनेक्शन फील कर रहे हैं जहां उनको सारी दुनिया की खुशी मिलती है, वो आप हो। ये ऐसा वो महसूस करें, अगर सोशल मीडिया के भी थ्रू मिले हो तो भी, ठीक है। शायद अभी भी आप लोग में काफी डिस्टेंस हो सकता है, लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, आप लोग मिल नहीं पा रहे हो, तो कहीं ना कहीं एक दूसरे में चाहत हो रही है, ठीक है। एक दूसरे में चाहत हो, इस कनेक्शन को लेकर आप दोनों का बॉन्ड स्ट्रांग हो रहा है, ठीक है। इशू कुछ भी हो, लेकिन हाँ आपके पार्टनर एक न्यू स्टार्ट चाह रहे हैं। अगर आप दोनों में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, ब्लॉक है, अगर आपने ब्लॉक करके रखा है, वो चाहते हैं आप अनब्लॉक कर दो, या फिर आपके पार्टनर एक न्यू स्टार्ट चाह रहे हैं, फिर से इस रिश्ते पे वर्क करना चाहते हैं, स्ट्रांगली आपको बहुत ज्यादा इस वक्त वो फील कर रहे हैं। देखिए कहीं ना कहीं आपकी इंपॉर्टेंस है, चाहे आपका नेचर का हो, स्वभाव का हो, या आपने जो दिया हो, ठीक है। समझ में आ रहा है कि उनके लिए आप क्या मायने रखते हो। कहा जाए तो आप उनके लाइफ में एक ब्लेसिंग्स के तरफ आए हो। इनके कुछ अच्छे कर्म, लॉ ऑफ कर्मा, ये अपने आप को सोच रहे हैं कि मेरे अच्छे कर्म थे कि कुछ आप उनकी जिंदगी में आए हो, लेकिन जब आप इनको कह कुछ कह देते हो, फाइट आप कर देते हो, तो ये चीज कहीं ना कहीं उनको दूर कर देता है। कहीं ना कहीं ये एक डर तो है कि आपकी एनर्जी इनको ट्रिगर करती है, तो ये उनकी वीकनेस है, ठीक है, ये उनकी वीकनेस है। आप कुछ भी कह देते हो तो ये चीज ट्रिगर करता है, सोने नहीं देता है, मतलब कि आपकी इंपॉर्टेंस इनकी जिंदगी में है। और ये दुनिया क्यों बनाते हैं? क्योंकि वो अगर डिसीजन नहीं ले पाते हैं तो शर्म से आपका सामना नहीं कर पाते हैं।
हैंडल नहीं कर पाते हैं आपको, क्योंकि ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ये अपने आप को ट्रिगर करते हैं, ठीक है। और कुछ मजबूरियां होती है जो आपसे शेयर नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पे कम्युनिकेशन करना चाह रहे हैं, रीयूनियन चाह रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं और new beginning, passionate new start चाह रहे हैं। आप नहीं है तो जिंदगी वीरान है, एक अधूरापन, खालीपन है और मिलने, मिलने की चाह हो रही है, ठीक है। हो सकता है समय से फाइट कर रहे हो, हो सकता है फैमिली से फाइट कर रहे हो, हो सकता है इनको समय फेवर ना कर रहा हो। देखिए बहुत सारे इंसान के लाइफ में हर तरह की फाइटिंग होती है, शायद कोई नहीं समझ पाता, लेकिन एनर्जी समझ पाती है, ठीक है। लेकिन ये पर्सन आपसे कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। और देखिए यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स यहाँ पे चैरिटी भी की। अगर आप लोग चैरिटी करते हो तो बहुत अच्छी बात है, बहुत सारे भी ब्लेसिंग्स अट्रैक्ट कर रहे हो। कुछ लोगों की है कि आप चैरिटी कर सकते हो। और देखिए आपके पार्टनर ही यहाँ पे कह रहे हैं इस एनर्जी के अनुसार कि उनको ड-, होने का डर है और कहीं ना कहीं आप ब्लेसिंग्स हो और बहुत सारे व्यूअर्स आप ब्लेसिंग्स अट्रैक्ट भी कर रहे हो। इनके अच्छे किस्मत थे, अच्छे कर्म थे जो आप उनकी जिंदगी में आए हो और प्यार आपने दिया है, ये इंपॉर्टेंस आपने इनको फील कराया है, ठीक है। वो आपके बगैर खुश नहीं है, I am not fine, आपका साथ है तो बहुत खुश है। इनके कॉन्फिडेंस बढ़ते हैं, आपका सपोर्ट मिलता है, कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं और आप उन्हें मौका दो। या हो सकता है कि आपने अनब्लॉक किया है या फिर आप जीत पर आकर बैठे हो कि मुझे न्याय चाहिए, मुझे जस्टिस चाहिए, मुझे कमिटमेंट चाहिए, मुझे क्लियरिटी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये एनर्जी इनको डर, डर में है, ये अकेलेपन में ये डर इनका जो है इनको ट्रिगर कर रहा है, ठीक है। तो ये पर्सन आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, डेट पर जाना चाहते हैं और आपकी तरफ आना चाहते हैं। I am coming सुन के एनर्जी है, यानी ये बहुत जल्द आपसे मिलने आ रहे हैं, ऐसा वो कह रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पार्टनर बहुत ज्यादा स्पाई भी कर रहे हैं और आपसे मिलना भी चाहते हैं। कहने का मतलब इनके मन का डर खोने का, इनके मन का डर, आप उनसे दूर जा रहे हो क्योंकि इनकी स्ट्रेंथ आप हो, कॉन्फिडेंस आप हो, वीकनेस भी आप ही हो, ठीक है, वीकनेस भी आप ही हो। और इनके मन में डर जो हो रहा है, ये डर हो रहा है कि अगर आप इन्हें बिल्कुल छोड़ दिया तो इनकी इंपॉर्टेंस क्या रह जाएगी, इनकी जिंदगी क्या हो जाएगी। तो अब ये पर्सन आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाह रहे हैं, क्योंकि इनकी नींद, चैन, सुख, चैन सब कुछ उड़ा हुआ है, ठीक है। अब ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। किस्मत से मिले हो, मिलकर जुदा ना हो, वो वाली एनर्जी है। तो आपके पार्टनर की फाइटिंग भी हो रही है सिचुएशन के साथ, लाइफ में किसी और के साथ, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं है कि वो आपसे फाइट करें, क्योंकि इनका नींद चैन सब कुछ खो चुका है। अब वो आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, रिश्ते में सुधार लेकर आना चाहते हैं, ठीक है।
किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो। किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो। हंसते जख्म, शायद मूवी का नाम है हँसते जख्म। इसमें का एक गाना बहुत अच्छा लगता है। हम्म, क्या खता है, हम्म, तुम जो मिल गए हो। ट्रैवल करना है आपके पार्टनर को आपके साथ, बहुत सपने देख रहे हैं, कहा ना डेटिंग पे जाना चाहते हैं, आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं, लॉन्ग ड्राइव पे जाना चाहते हैं। तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहाँ मिल गया। हम्म, राही को कारवां मिल गया। प्रिया जी हैं और इनका नाम मैं भुला पा रही हूँ। ये ट्रैवल करते हैं, दोनों गाते हैं और मूवी का नाम है हँसते जख्म शायद, ठीक है। तो आपके पार्टनर आपके साथ यूँ ही वो पल को याद करें, फिर से एक नई शुरुआत चाहते हैं, मिलना चाहते हैं। हम्म, भटके हुए राही को तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहाँ मिल गया। हाँ, तो पेरेंट्स की पेरेंट्स इश्यू आ गए, ठीक है। नाइन ऑफ सोर्ड्स, इनकी फीलिंग्स को कोई नहीं समझ रहा, ठीक है, लेकिन इनके इमोशंस में आप शामिल हो, ठीक है। हम्म, पेज ऑफ पेंटिकल्स, इस वक्त बहुत बड़ा जेस्चर तो नहीं, बट आपके साथ एक नई शुरुआत चाह रहे हैं बाबू, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम्स दिख रही है। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है, लॉन्ग डिस्टेंस भी है, दर्द में है, कोई इनकी फीलिंग्स को नहीं समझ रहा। ये थर्ड पार्टी और भी कुछ लोग हो सकते हैं। आपने रात की वीडियो देखी होगी, कितनी तरफ थी आपके पार्टनर की एनर्जी में, रात की एनर्जी में बहुत दर्द में थे कल रात की एनर्जी आपने अगर देखी होगी तो। रिलेशनशिप में स्ट्रगल है बाबू, ठीक है, मैं बोल रही हूँ स्ट्रगल है। बस सिचुएशन को बैलेंस करने के लिए आप खुद को हील करें, मेडिटेशन करें, ठीक है। रिश्ते हीलिंग होंगे और रिश्ते में स्ट्रॉन्ग कनेक्शन भी बनेंगे, ठीक है। देखिए फिर आपके पार्टनर के माइंड बॉडी सोल में बहुत प्रॉब्लम्स हो रहे हैं भाई, देखिए, देख लीजिए।
इतना आसान नहीं है रिश्ते को तोड़ देना, खो देना। और आप गाना ही सुन लेना ना, क्या बात है। गाना में तो गाना में बस चाहते कि आप हो और वो हो, बस। लॉन्ग डिस्टेंस हो तो ट्रैवल पर जाएं। यहाँ साइन बता देती हूँ, यहाँ पे Libra, Aquarius, Gemini, Capricorn, Taurus, Virgo और Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo and Sagittarius, ठीक है। मेष, सिंह और धनु, मीन, कर्क और वृश्चिक, मकर, वृषभ और कन्या, तुला, कुंभ और मिथुन, सारे साइन हैं यहाँ पे। सिक्स ऑफ सोर्ड्स की, फोर ऑफ कप्स की, तो यहाँ पे अभी भी सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट है। Six number, six number, six number, six number, यानी अभी भी ये पर्सन आपके साथ कॉम्प्रोमाइज चाह रहे हैं, बैलेंस चाह रहे हैं, इस रिश्ते पे वर्क करना चाह रहे हैं। आपके पार्टनर को कोई नहीं समझ रहा, सबसे बड़ी बात, आपके पार्टनर को ट्रिगर किया जा रहा है, आपके पार्टनर को मैनिपुलेट किया जा रहा है, आपके पार्टनर के अंदर खुद की एनर्जी ट्रिगर करिए, गुस्सा, एंजाइटी, स्ट्रेस, स्टक, बंधा हुआ फील करना, कोई खुशी नहीं। बस अब वो चाह रहे हैं कि आपके साथ रिश्ते बेहतर हों, ठीक है। लेकिन कुछ आप यहाँ पे कंफ्यूज कर रहे हो क्योंकि आप उन्हें मौका नहीं दे रहे हो, ठीक है। और ये माइंड बॉडी इनका अब थक चुका है, ये अपने प्यार को, अपने रिश्ते को ढूंढ रहे हैं, जो कि है द लवर्स की एनर्जी। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप यहाँ पे दिख रहा है, ट्रैवल भी दिख रहा है, और यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स, यहाँ पे एक न्यू साइकिल स्टार्ट हो रहा है, बट ये न्यू साइकिल न्यू बिगिनिंग भी हो रही है, यहाँ ट्रैवल की भी एनर्जी है, तो सेलिब्रेशन है। लेकिन मैं एक बात कह दूं, रिलेशनशिप में स्ट्रगल काफी दिख रहा है। आपके पार्टनर ने कोशिश जरूर की है इस रिश्ते पर, पेरेंट्स से रिलेटेड, थर्ड पार्टी से रिलेटेड, जो भी हुआ उन्होंने कोशिश की है इस रिश्ते के लिए, लेकिन आखिरकार इनको कहीं ना कहीं इनको दर्द मिला, धोखा मिला, चीट मिला और इन्हीं को ट्रिगर मिला। मतलब कि आपके पर्सन ने आपके लिए स्टैंड तो लिया, लेकिन कहीं ना कहीं इनको, इनके फीलिंग्स को और आपके रिश्ते को नहीं समझा गया और इनका दिल तोड़ दिया गया। चाहे ये पर्सन जो भी हो, ये आपके पार्टनर मेल हो फीमेल हो, इस वक्त वो पेनफुल सिचुएशन में है। इन्हें सिर्फ और सिर्फ लग रहा कि जो मैंने तुम्हारे साथ किया आज वही दर्द मैं फील कर रहा हूं, मुझे तुम्हारी इंपॉर्टेंस पता लगा कि तुम मेरे लिए क्या मायने रखते हो, लेकिन ये इमोशंस जो है वो सिर्फ मेरे दिल में तुम्हारे लिए है, ऐसा वो कहना चाहते हैं। इस दिल पर सिर्फ तुम्हारा नाम लिखा है, क्योंकि आज मैं फील कर रहा हूं कि मुझे सिर्फ समझने वाले सिर्फ एक तुम हो, ऐसा वो आपसे कहना चाहते हैं, क्योंकि मैं अब थक चुका हूं, कोई मेरा नहीं है, दिखावे के सारे लोग हैं, चाहे वो पेरेंट्स हो, थर्ड पार्टी हो, फ्रेंड हो, चाहे कोई भी हो, कोई मुझसे प्यार नहीं करता, सिर्फ तुम्हारे, मुझे सिर्फ तुम प्यार करती हो और तुम प्यार करते हो, और मुझे पता है कि हमारे रिश्ते में स्ट्रगल बहुत है, लेकिन मैं तुम्हें छोड़ूंगा भी नहीं और मेरे, मैं अपने डर को खत्म करना चाहता हूं, मैं इस रिश्ते में कॉम्प्रोमाइज करना चाहता हूं। जिस तरह के थॉट्स हैं, six of pentacles, six of cups and six of सोर्स। हो सकता है ये बंदा या बंदी जो भी हो, ये प्लानिंग आपसे जरूर मिलने के कर रहे हैं, लेकिन इनकी दूर तक की प्लानिंग हो रही है, क्योंकि ये थकावट, ये ट्रिगर उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। अब इनको लग रहा है कि जिंदगी भाई तुम्हारे साथ ही मुझे अच्छी बीत सकती है, आगे बिता सकता हूँ, बट ये जिंदगी मुझे अब अच्छी नहीं लग रही है। जो भी सिचुएशन है, आपके पार्टनर स्टक हैं और इस वक्त इन्हें कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। इस वक्त सपोर्ट की जरूरत है तो सिर्फ आपकी, नीड है तो आपकी, प्यार की, सपोर्ट की और इनके मन के डर को दूर करने की। इस वक्त इस पर्सन को कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा, चाहे मेल हो या फीमेल हो। ये पर्सन हार चुके हैं, थक चुके हैं, लेकिन ये अब आपके तरफ जेस्चर करना चाहते हैं, अप्रोच करना चाहते हैं, इमोशंस बयां करना चाहते हैं, ऑफर करना चाहते हैं और आपकी तरफ आना भी चाह रहे हैं। तो ट्रैवल दिख रहा है, सेलिब्रेशन दिख रहा है, यहाँ भी ट्रैवल न्यू बिगिनिंग हो रही है। आपके पार्टनर आ रहे हैं ऐसा वो कह रहे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि तुम्हें समझना होगा कि हमारे रिश्ते में स्ट्रगल काफी हैं, लेकिन चिंता नहीं करने का, कंफ्यूज नहीं होने का, रिश्ते मैं बैलेंस करूंगा चाहे कुछ भी हो। हो सकता है आने वाले टाइम पे आपके पर्सन ही कुछ जिद करे इस रिश्ते को लेकर, क्योंकि हर हाथ में सिक्स सिक्स की वाइब्रेशन है, तो कॉम्प्रोमाइज बैलेंस की एनर्जी है और एक दूसरे के काउंटर पार्ट की एनर्जी है। आप नहीं हो तो आज वो खुशी को तरस रहे हैं, ये पर्सन आपसे अब मिलना चाह रहे हैं। पहली बात कि इनको कोई सपोर्ट अगर नहीं कर रहा है तो आज लग रहा है कि अब एक समझने वाला इंसान आप हो, सिर्फ आप हो और आप उन्हें चाहिए। इसी डर को खत्म करना चाह रही है, कोई इस रिश्ते को सपोर्ट नहीं कर रहा, सब इनका दिल तोड़ा, ट्रिगर कर रहा है, बैक स्टेप कर रहा है, चाहे वो कोई भी हो, कोई इनके इमोशंस को, इस रिश्ते को कोई नहीं समझ रहा। तो समय आने पर मैं कहीं दूर चला जाऊंगा तुम्हें लेकर, ऐसा वो कहना चाहते हैं। तो कुछ प्लानिंग भी है, एक बड़ी प्लानिंग कर रही है उन्होंने, क्योंकि ये थकावट, ये बेचैनी उनसे अब रहा नहीं जा रहा, नींद नहीं, चैन नहीं, पीस नहीं और वो प्यार नहीं, इन्हें आपकी जरूरत हो रही है। तो आपके पार्टनर आपसे मिलना चाहते हैं, आपकी याद आ रही है, आपकी मायूसी दूर करना चाहते हैं, दर्द में है, पेन में है, सेपरेशन में है और आपकी तरफ ट्रैवल कर कर आना चाहते हैं। लेकिन ये कह रहे हैं कि खुद ही ये कह रहे हैं कि इस रिश्ते में स्ट्रगल है और मैं सब कुछ ठीक करूंगा, बस तुम्हारे प्यार की जरूरत है, तुम्हारे सपोर्ट की जरूरत है। तो ये पर्सन जो भी है, मेल हो फीमेल हो, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, ट्रैवल दिख रहा है, रियूनियन दिख रहा है, लेकिन इस वक्त पेनफुल सिचुएशन है, बैलेंस है, वो खुद आपको ऑफर करना चाहते हैं, कहीं दूर आपको लेकर जाना चाहते हैं। तुम जो मिल गए हो तो ये ऐसा लगता है कि जहां मिल गया वही वाली वाइब्रेशन है। इमोशन बहुत स्ट्रांग है, खोने का डर बहुत है, अहमियत हुई है आपकी, वैल्यू हुई है आपकी, कौन कितना इनको समझ रहा है, कौन इतना कितना इनको प्यार दे रहा है, ये इन्हें आज फील हुआ है, अनुभव हुआ है। तो ये बहुत बड़ी बात है। कम से कम इतना तो सोचो कि लॉयल्टी क्या है, प्यार क्या है, कौन सपोर्ट करता है। आज आपके पर्सन को ये एहसास हो रहा है। अब ये मिलने आना चाहते हैं और अपने दिल, इमोशंस जो भी भरे पड़े हैं वो आपसे शेयर करना चाहते हैं।
ऑफर करना चाहते हैं। Six of cups, six of pentacle, six of swords की एनर्जी है। तो यहाँ पे सिक्स नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। किसी के लिए मिनट हो सकते हैं, घंटे हो सकते हैं, सेकंड हो सकते हैं, बाबू दिन भी हो सकते हैं, कि काफ़ी पेनफुल सिचुएशन है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है और ट्रैवल भी है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ है कि स्ट्रगल आपके पार्टनर ही कह रहे हैं कि हमारे रिश्ते में स्ट्रगल काफ़ी है, ठीक है। तो ये है जी आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की, ठीक है। तो अपने आप को हील करें, प्रकृति से जरूर जुड़े, मेडिटेशन करें, क्योंकि सेवन चक्रा का मेडिटेशन आपके रिश्ते को बैलेंस करता है। तो मेडिटेशन करें, ओम चैंटिंग करें, नेचर से कनेक्ट होएं, प्रकृति से और अर्थ मदद से अपना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनाएं, एंजल से सपोर्ट लें। इस वक्त आपको सिक्स सिक्स एंजल नंबर दिख रहे हैं तो एंजल आपको सपोर्ट कर रहे हैं, और नाइन नंबर कंप्लीशन है तो आपके पार्टनर आपके साथ कंप्लीशन चाहते हैं, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए, आपके पार्टनर आपसे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग प्यार फील हो रहा है, कोई इन्हें सपोर्ट नहीं कर रहा है सिर्फ आपके सिवा, आपके प्यार के सिवाय। आज आपका अनकंडीशनल लव और पास्ट लाइफ कनेक्शन उन्हें फील हो रहा है, इसलिए मुझे तुम चाहिए। इस वक्त ये किसी और के बारे में नहीं सोचना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचना चाहते हैं, क्योंकि आपकी वैल्यू बड़ी है और सबसे बड़ी आपकी जो कद्र हो रही है, इंपॉर्टेंस बड़ी है कि सिर्फ तुम मेरे हो और मैं तुम्हारा हूँ, ठीक है। मन का डर खत्म करना चाहते हैं, आपसे वो मिलना चाहते हैं। तो यह है जी सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो वीडियो को लाइक कीजिए, प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए, मोटिवेशन मिलता है और मेरी फैमिली कितनी मुझे प्यार करती है वो एहसास भी होता है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। God bless you and thank you.